हेलो दोस्तू क्या आपको पता चलता है कि भोजन आप जो कियें भोजन सही से पचा या फिर नहीं पचा भोजन हमें कितने देर पर करना चाहिए हम जो खाना खा रहे है और ठीक से हज़म हुआ या फिर नहीं हुआ इसिके बारे में इस वीडियो में हम लोग पूरी तक देखिएगा दोस्ति वीडियो को स्किप मत किजिए पूरा लाश तक देखिए आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा कि भोजन ठीक से पचने के बाद कैसा मैसूस होता है क्या अनुभब होता है इसी के बारे में हेलो दोस्तो मैं हूर भी आपका दोस्त हमारे लोजी टॉक्सी वीडियो चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है मेडिसीन और हेल से जुरी ही जनकारी के लिए आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए भूख लगती है और जबकि दूसरों लोग को थोड़ा देर से अधिक समय लगता है आपके सरीर के भोजन को पचानने में कितना समय लगता है यह आपके उम्र और सारीरी के स्थिति भोजन की मात्रा और पाचन तंत्र की शमता क्या है इसके उपर भी परभाव होता है इसल भोजन कब करना चाहिए इस बात का आपको अनुभब करना चाहिए आपकी खाने की अवसक्ता और समय बदल सकते है इसलिए अपने सरीर को समय से पहले या देर से भोजन न दे ऐसे तो भोजन एक बार करने के बाद 4 गंटे बा deci यही सला होता है लकिन कुछ लोगों में 2 ग पचने पर आपको पेट सांत और सुरक्षित अनुभव कराता है। अनुभव आपको होगा, कि भोजन ठीक से पच चुगा है। आपको पेट में गैस नहीं बनेगा। अनुभंसिक समस्याओ का अनुभव नहीं होता है। यदि आपको भोजन समयक रूप से पच गया है तो आप खुद को तकिरिये उर्जावान और स्वस्त महसूस करेंगे आपको ठकावट महसूस नहीं होगी या निरासा की कमी ही होगी आपका मन सान्थ रहेगा यदि आपको भोजन सही रूप से पचा हुआ है तो आपको नियमित रूप से बातरूम होगी आपको कब्ज जैसी समस्या नहीं होगी और आपके आत का मल समय पर निकल जाएगा अगर आपका भोजन सही रूप से पचा हुआ है तो आपकी भूख संतुलित रहेगी समय पर आपको भूख लएगा आपको भोजन के बाद दिन भर में नियमित खाने की इच्छा होगी और आपका आहार संतुलित होगे भोजन सही रूप से पचने पर आपको खाने का सुखद और स्वादिष्ट आनंद मिलेगा आपको खाने में सही रस स्वाद का आनंद मिलेगा यदि आपको भोजन करने के बाद कोई दिक्कत होता है तो आप अपने डॉक्टर से सला ले सकते हैं ये सारी आपको भोजन करने क जो आपने खाया उसकी धाकार आ रही है तो आपका डाइजेस्टम सिस्टम ठीक नहीं आपको दुबारा देर से खाना चाहिए आप अनभव कर सकते हैं हर आदमी का अपना अपना सरीर के अनुसार भोजन करना चाहिए सरीर हमें खुद अनभव दिलाता है कि हमें किस समय भोजन ठीक से पच चुका है यह आपको खुद अनभव करना होगा आप अनभव करके अपने खान पान की रूटीन को सिट कर सकते हैं डाइट को मेंटन कर सकते हैं यह हर आदमी का अलग-अलग हो सकता है यदि आप अनभव नहीं कर पा रहे हैं तो आप समय निर्धारित कर और उसी समय पर भोजन आप करें आपका सरीर के समय के अनुसार काम करेगा एक बार भोजन करने के बाद तीन से चार घंटे बाद भोजन करना चाहिए समयक रूप से पचे हुए भोजन का अनभव करना बहुत ही जरूरी है धन्यबाद दोस्तों आज का हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बता है कोई भी सला हो या फिर सुझा हो तो आप हमें दे सकते हैं मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो में धन्यवाद